हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। और अगर आप bank Nifty, Nifty, fin Nifty के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग के बेसिक्स और टेक्निकल्स को लर्न करना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे डेली लाइव मार्केट के अंदर मैं एक से दो demo call free of cost provide करता हूं, जिससे आपको लर्निंग प्लस earning दोनों में ही काफी आसानी हो जाती है। बात करेंगे इस वीडियो में हम मल्टीपल शेयर्स की। हो सकता है बहुत सारे इन्वेस्टर्स इन कंपनीज के अंदर इन्वेस्टमेंट करके रखे हुए हों और बहुत सारे लोगों को यह भी हो सकता है कि इन स्टॉक्स के बारे में पता ही ना हो या फिर इन स्टॉक्स के अंदर होल्डिंग्स लेने की सोच रहे हो। तो सबसे पहले बात आती है कसोल्स इंडिया लिमिटेड की, जिसने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स पेश कर दिए और इंटरिम डिविडेंड की अगर बात करें तो उसकी भी घोषणा कंपनी की तरफ से कर दी गई है। सात रुपए पर शेयर के आसपास का डिविडेंड जो है कसोल्स इंडिया लिमिटेड इन्वेस्टर्स को देने की घोषणा कर चुकी है अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स में। लास्ट क्लोजिंग की बात करें तो तेरह सौ पच्चीस रुपए के आसपास क्लोजिंग हुई है, साढ़े तीन परसेंट के आसपास की करेक्शन रही स्टॉक में। पांच दिन की अगर मैं बात करूं तो स्टॉक में पांच परसेंट के आसपास की करेक्शन हो चुकी है, चौदह सौ रुपए के लेवल से करेक्ट होके तेरह सौ पच्चीस रुपए पे आ चुका है। रिसेंटली जो है कंपनी को एएसएम लिस्ट फ्रेमवर्क में डाल दिया गया था, यानी कि एडिशनल सर्वेलेंस मेजर के अंदर। और एक महीने की बात करें इस कंपनी के प्राइस की तो ऑलमोस्ट ग्यारह परसेंट के आसपास की तेजी है। छह महीने की बात करें तो आप देख सकते हैं एक चीज कि जिस लेवल पे इस टाइम इस ये स्टॉक है उस टाइम ऑलमोस्ट अगस्त महीने के अंदर भी इसी रेंज में था। फिर एकदम से हजार रुपए के आसपास आया स्टॉक, चौदह सौ रुपए से करेक्ट होके एक हजार रुपए के लेवल और दोबारा से धीरे धीरे करके रिकवरी पकड़ता नजर आ रहा है। अब ये जो इतनी तेजी के बाद ये जो करेक्शन थी, ये मेन रीजन था कंसोलिडेशन का, प्रॉफिट बुकिंग का। तो एक सिनेरियो है मार्केट का, इसको समझना बहुत जरूरी है। कभी भी भागते हुए शेयर को पकड़ने से अच्छा कि जो मार्केट में करेक्शन हो, स्टॉक में करेक्शन हो, तब जाके आप लोगों को उसके अंदर एक अपनी इन्वेस्टमेंट बनानी चाहिए। और एक साल की परफॉर्मेंस देखेंगे आप इस कंपनी की तो दो सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न्स ये IT sector की कंपनी इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुकी है। मैक्सिमम रिटर्न्स देखें आप इस कंपनी की चार सौ बाईस रुपए पे लिस्टिंग थी तेईस सितंबर दो हज़ार बाईस को और ऑलमोस्ट नौ सौ रुपए के आसपास की बढ़त है। दो सौ तेरह परसेंट के आसपास के रिटर्न ये कंपनी बनाकर दे चुकी है अपने मैक्सिमम रिटर्न्स में इस टाइम इन्वेस्टर्स को। अपडेट की बात करें तो इस कर्ज मुक्त IT stock ने साढ़े सात रुपए प्रति शेयर के इंटरिम डिविडेंड की घोषणा की है। शेयर प्राइस झूम जाएगा ऐसे में बात करें तो। कसोल्स इंडिया लिमिटेड IT sector की एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसने शुक्रवार के ट्रेडिंग सेशन के समाप्त होने के बाद दौरान सोलह सौ छह करोड़ रुपए के मार्केट कैप का दर्ज जो है दर्जा कर कैपिटल गेन कर लिया है। और इस दौरान इस स्टॉक में काफी हलचल भी रही है क्योंकि कंपनी ने जो है यहाँ पे अपने शुरुआती दौर में अगर आप देखें कि कहीं ना कहीं Multibagger stock साबित होते हुए कंपनी की परफॉर्मेंस जो है वित्तीय परिणाम जो थे कि घोषणा का विषय होगा जो कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को समाप्त हुए थे। और उसके अंदर उम्मीद है कि कंपनी जो है अपने क्वार्टर के नंबर्स देखिए, अगर यहाँ पे देखें आप कि कसोल्स इंडिया एक कर्ज मुक्त कंपनी के रूप में अपनी स्थिति बताते हुए अगले सप्ताह अपने Multibagger stock करेक्टर और साबित करते हुए फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए साढ़े सात रुपए प्रति शेयर के अपने दूसरे अंतरिम लाभांश की घोषणा करेगी। इसके साथ ही फर्म के वित्तीय परिणामों के कारण ध्यान का विषय होगा जो 31 दिसंबर 2023 को समाप्त हुई है। कसोल्स इंडिया ने अपनी फाइलिंग में कहा है कि रिकॉर्ड डेट जो रहेगी सीमा के भीतर, उसमें हम आपको सूचित करना चाहेंगे कि कंपनी के निदेशक मंडल ने आज ही गुरुवार 18 जनवरी 2024 को हुई अपनी बैठक में अन्य बातों के साथ साथ वित्तीय वर्ष 2023 के लिए साढ़े सात रुपए प्रति शेयर के दूसरे अंतरिम लाभांश पर विचार किया और घोषणा की कि कंपनी की पूरी तरह से भुगतान की की गई इक्विटी शेयर पूंजी पर लाभांश का भुगतान कंपनी के इक्विटी शेयर धारकों को वैधानिक वैधानिक समय सीमा के भीतर किया जाएगा, जिनका नाम रिकॉर्ड डेट यानी 26 जनवरी 2024 के अनुसार कंपनी के मेंबर के रजिस्टर पर दिखाई देंगे। तो ऐसे में उम्मीद है कि कंपनी की परफॉर्मेंस जो है आने वाले समय में और भी ज्यादा बढ़ती नजर आ सकती है, क्योंकि अभी तक की जो परफॉर्मेंस रही है इस स्टॉक की वो काफी बेहतर रही है। मार्केट कैप की बात करें तो पंद्रह करोड़ का market cap, return capital, return on equity दोनों ही काफी कमाल के हैं। फेस वैल्यू दस रुपए की है और 50 डेज मूविंग एवरेज के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट इस स्टॉक का प्राइस होना चाहिए बारह सौ सत्रह रुपए और इस टाइम जो स्टॉक है ऑलमोस्ट साढ़े तेरह सौ रुपए की रेंज में ट्रेड करता नजर आ रहा है। बात करें अगर क्वार्टरली नंबर्स की तो दिसंबर क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट रहा है 11.93 करोड़, जो कि ईयरली एंड क्वार्टरली दोनों ही जगह पे इंप्रूव होता नजर आया। तो नंबर्स अच्छे पेश किए और इसी वजह से कंपनी ने साढ़े सात रुपए का इंटरिम डिविडेंड देने की घोषणा कर दी है। सेल्स ग्रोथ 47% की लास्ट वन ईयर की, profit growth 44% and last one CAGR की अगर बात करें तो 199% के आसपास का रहा है। बैलेंस शीट की बात करें तो रिजर्व 17 करोड़ के हैं और कर्जा बिल्कुल भी नहीं है कंपनी के ऊपर। एक स्मॉल कैप कंपनी है उभरती हुई। प्रमोटर्स की होल्डिंग 58.94% है। हालांकि एफआईज ने दिसंबर क्वार्टर के अंदर अपना स्टेक कम किया है और पब्लिक का स्टेक जो है ओपन मार्केट के अंदर बढ़ता हुआ नजर आया है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड 16.97% की तेजी और 102 रुपए पहुंच चुका है। पांच दिन के अंदर साढ़े ग्यारह परसेंट की तेजी, एक महीने के अंदर तीस परसेंट, छह महीने में वन फोर्टी थ्री परसेंट, एक साल में एक सौ बहत्तर परसेंट, पांच साल में अस्सी परसेंट और मैक्सिमम रिटर्न्स देखें आप इसके पंद्रह सौ तेरह परसेंट के हैं। अब यहाँ पे एक और चीज समझिए कि पीएसयू वही पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, यहाँ पे रैली अच्छी खासी दिखाई थी, भागना स्टार्ट किया था स्टॉक सीधा डेढ़ सौ रुपए और फिर भागता भागता एकदम से नीचे आया और अब जाके दोबारा से परफॉर्मेंस जो है पीएसयू स्टॉक्स की 2023 के साथ साथ जो है बढ़नी स्टार्ट हुई है, जिसमें आपको मोस्टली पीएसयू सेक्टर के शेयर्स को उठाकर देख लीजिए तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जो है जब से दाव लगाने की बात आई है कि पीएसयू सेक्टर पे दाव लगाया जाए और ऐसे में पीएसयू सेक्टर के शेयर्स की परफॉर्मेंस जो है वो लगातार बढ़ती नजर आए, जो कि एक मेन रीजन रहा है कि गवर्नमेंट यहाँ पे अपना इंटरेस्ट इन स्टॉक्स के अंदर दिखा रही है और जिसकी वजह से रिटेल इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट भी इन कंपनीज के अंदर बढ़ रहा है। हालांकि अब आप इस कंपनी के मैक्सिमम रिटर्न्स देखें तो 1513% के रिटर्न्स एनबीसीसी ऑलरेडी इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुका है। जो तेजी इस टाइम आप लोग देख पा रहे हैं उसके पीछे ना तो कोई बड़ी न्यूज निकल कर आई है, ना ही कोई ऐसा बड़ा कॉन्ट्रैक्ट, बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला है या गवर्नमेंट से कोई बड़ी हेल्प मिली है। फिर भी पीएसयू स्टॉक्स के अंदर काफी अच्छी रैली, क्योंकि अब बजट जो है एक मेन फोकस रहने वाला है कि बजट के अंदर काफी बड़ा एलोकेशन जो है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के लिए भी एलोकेट हो सकता है। एनबीसीसी जो है एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की नवरत्ना एंटरप्राइजेज है, ministry of housing and urban affairs, और कंपनी जो है mainly real estate, construction and engineering procurement के अंदर काम करती नजर आ रही है। मार्केट कैप 18,315 करोड़ का है। Return on capital and return on equity दोनों ही डबल डिजिट देखने को मिले, 26.4% एंड 19%। 50 डेज मूविंग एवरेज के हिसाब से अगर हम स्टॉक का प्राइस देखें तो ऑलमोस्ट 80.89 के अराउंड होना चाहिए, जो कि अभी करंट लेवल पे 100 के अराउंड देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली नंबर्स देखें तो सितंबर क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट 89 करोड़ के आसपास का था, जो कि कहीं ना कहीं ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस पे इंप्रूव होता नजर भी आया था। अभी तक कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स पेश नहीं किए हैं। रिजर्व सत्रह सौ सतासी करोड़ के हैं और कर्जा बिल्कुल भी नहीं है कंपनी के ऊपर, कर्ज मुक्त है NBCC India limited. Share holding pattern की बात करें तो प्रमोटर्स के पास दिसंबर क्वार्टर के अंदर 61.75% स्टेक है। एफआईज ने अपना स्टेक इंक्रीज करा है, डीआई ने भी स्टेक इंक्रीज किया है और पब्लिक का स्टेक ओपन मार्केट के अंदर एनबीसीसी के अंदर कम होता नजर आया है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड 1805 रुपए पे क्लोजिंग है, एक परसेंट के आसपास की करेक्शन, पांच दिन में तीन परसेंट की करेक्शन, एक महीने में 1.77%, छह महीने में काफी अच्छी रैली दिखाने के बाद अब स्टॉक जो है इस रेंज में कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर चुका है। काफी लंबे अरसे के बाद रैली देखने को मिली थी, एक हजार रुपए के लेवल से सीधा ऑलमोस्ट उन्नीस सौ दो हजार रुपए के लेवल तक स्टॉक जा चुका है, अपना हाई काफी अच्छा लगा चुका है। एक साल में सत्तर परसेंट के रिटर्न्स हैं, पांच साल की बात करें तो छह सौ चौहत्तर परसेंट के रिटर्न्स हैं, क्योंकि ये रैली दिखाने के बाद स्टॉक ने कंसोलिडेट किया और एक हजार रुपए के लेवल से सीधा उठकर दो हजार रुपए के लेवल पे आके स्टॉक ने कंसोलिडेशन करना स्टार्ट कर दिया। पांच साल में छह सौ चौहत्तर परसेंट रिटर्न्स हैं और मैक्सिमम रिटर्न्स देखें आप इस कंपनी के तो पांच सौ नवासी परसेंट रिटर्न्स हैं। फिफ्टी टू वीक हाई उन्नीस सौ सतासी रुपए का और अभी स्टॉक का करंट प्राइस ऑलमोस्ट अट्ठारह सौ रुपए की रेंज में, तो ऊपरी स्तर से स्टॉक में मोटे मोटे तौर पर अगर आप देखें तो अच्छी खासी करेक्शन है, तो खरीदारी करने का अच्छा मौका इस टाइम इस स्टॉक में अवेलेबल भी है। कंपनी तरफ से काफी बड़ा अपडेट है कि SEBI chairperson launches CDSL multilingual initiative for ease of doing business for investors. तो यहाँ पे मल्टीलिंगुअल, यहाँ पे यानी कि बहुत सारी भाषाओं के अंदर आप जो है सीडीएसएल के अंदर काम काज का अपना कर सकते हैं और ये इन्वेस्टर्स के लिए बिजनेस करने के लिए काफी अच्छा रहेगा। न्यू दिल्ली के अंदर ये सारी की सारी चीज की गई है कि in celebration of its silver jubilee year, Central Depository Services Limited, Asia's first listed depository, announced the launch of two unique multilingual initiative to signify, signify its commitment to inclusivity and accessibility in the capital market landscape. These initiatives were launched by SEBI chairperson Madhabi Puri Buch at the Silver Jubilee function held on the 17th January. और ऐसे में इसके अंदर जो है देखिए मूवमेंट ऐसा नहीं है कि भी कॉन्ट्रैक्ट मिला है, क्योंकि सीडीएसएल कैसे भागता है, सीडीएसएल है क्या, एक तरीके से जैसे हम बैंक में अपना पैसा डिपॉजिट करते हैं वैसे ही सारे के सारे शेयर्स जो हैं वो सीडीएसएल के अंदर डिपॉजिट होते हैं हमारे, क्योंकि हम जो बाई करते हैं शेयर्स को वो कहीं ना कहीं तो रिजर्व होते हैं ना, वो सारे के सारे सीडीएसएल के पास रिजर्व होते हैं। और ऐसे में जिस तरीके से कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि इंटरेस्ट जो है पब्लिक का stock market के लिए बढ़ता जा रहा है, वो कि मेन रीजन है। जितने ज्यादा डीमेट अकाउंट ओपन होंगे, जितनी ज्यादा ट्रांजेक्शन होंगी, वैसे ही सीडीएसएल की परफॉर्मेंस भी उस तरीके से आने वाले समय में बढ़ती आएगी। मेरे हिसाब से एक Multibagger stock साबित होगा सीडीएसएल आने वाले समय में। एक तो पहली चीज तो ये कि कंपनी जो है वो मोनोपोली स्टॉक है, कोई और कंपनी इस सेक्टर के अंदर नहीं है। एनएसडीएल का भी आईपीओ आना बाकी है, वो देखते हैं कब आएगा, लेकिन उससे पहले अगर आप सीडीएसएल को देखें, लंबा समय हो चुका मार्केट में, तो कहीं ना कहीं सीडीएसएल की परफॉर्मेंस आने वाले समय में और भी ज्यादा बेहतर होती हुई नजर आ सकती है। वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, और अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।